Hello students, welcome back to physics class. Students, आज हम यहाँ पे बीएससी फर्स्ट ईयर का Paper-1 unit second, ठीक है, यूनिट सेकेंड के अंदर हम कहाँ तक आ गए एक बार ही देखना चाहोगे? देख लेते हैं, ठीक है, देख लेते हैं कहाँ तक हो गया हमारा। देखो हमने कितना कर लिया यहाँ पे, हमने कर लिया एंगुलर डिस्प्लेसमेंट, ANGULAR VELOCITY, ठीक है, एंगुलर डिस्प्लेसमेंट हो गया है, ANGULAR VELOCITY हो गया है, ANGULAR ACCELERATION हो गया है, ANGULAR MOMENTUM हो गया है, TORQUE हो गया है। अब हम आ रहे हैं कंजर्वेशन ऑफ ANGULAR MOMENTUM पे, ठीक है। कंजर्वेशन ऑफ ANGULAR MOMENTUM के बाद नेक्स्ट, अ, हमारा, अब तो मंडे को ही करेंगे, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट होगा moment of rocket, frame of reference, non inertial frame of reference and pseudo forces, ठीक है। इसका मतलब नेक्स्ट वीक हमारा यूँ लगा लो तीन या चार दिन में हमारा ये वाला हो जाएगा, ठीक है। मोमेंट ऑफ रॉकेट वाला, frame of reference, non inertial frame of reference and pseudo forces, चार टॉपिक है तो चार दिन तो लगेंगे, यूँ लगा लो, ठीक है। यानी नेक्स्ट वीक के अंदर हमारा ये क्या हो जाएगा, कंप्लीट हो जाएगा। फिर हम चलेंगे अपनी, अ, यूनिट थर्ड के ऊपर, ठीक है। यूनिट थर्ड के ऊपर चलेंगे फिर। अ, यूनिट थर्ड आई थिंक आपने थोड़ा बहुत तो ट्वेल्थ में कर रखा है, तो जल्दी जल्दी करें तो हो जाएगा, है ना, जल्दी जल्दी करेंगे तो हो जाएगा ये वाला। फिर उसके बाद यूनिट फोर्थ एस एच एम है, जिसकी, आ, आपको वो टॉपिक्स वगैरह करने हैं, ठीक है, तो फिर वो वाले करेंगे। हम्म, तो आप यहाँ तक का कर लेंगे, ठीक है। आ, कब, आज तो यहाँ तक का हो जाएगा आपका, ठीक है, कंजर्वेशन ऑफ ANGULAR MOMENTUM तक हो जाएगा, तो आप यहाँ तक अपना कंप्लीट कर लीजिएगा, ठीक है। और ये तो मैं आपको बता ही चुकी हूँ कि आपका फोर्टी मार्क्स का पेपर होएगा, थ्री आवर आपके पास होंगे, टेन मार्क्स आपकी इस पेपर की इंटरनल असेसमेंट जाएगी, ठीक है, टेन मार्क्स आपकी इस पेपर की इंटरनल असेसमेंट जाएगी। तो आज हमें क्या करना है, conservation of ANGULAR MOMENTUM, heading डाल लीजिए, हेडिंग डाल लीजिए कंजर्वेशन ऑफ ANGULAR MOMENTUM, ठीक है। कंजर्वेशन ऑफ ANGULAR MOMENTUM के अंदर बेटा हमें क्या करना होता है, हमें TORQUE और आपका जो, उम, आपका ANGULAR MOMENTUM जो हमारे पास आता है उसके बीच का रिलेशन फाइंड आउट करना पड़ता है, ठीक है। तो अगर उनके बीच में रिलेशन फाइंड आउट करना होता है तो मैं उसका बीच का रिलेशन तो आपको फाइंड आउट यहाँ पे नहीं करवा के दिखा रही कि भाई कैसे कैसे हम इसके अंदर लेके चलते हैं, sorry torque and moment of inertia का, ठीक है। इसके अंदर हम क्या करते हैं, TORQUE और मोमेंट ऑफ इनर्शिया का रिलेशन यूज़ करते हैं। ये आपने शायद ट्वेल्थ में निकाला होगा, ठीक है, मोमेंट ऑफ इनर्शिया के लिए जब करते हैं वो वाला रिलेशन। तो आपको वही रिलेशन यहाँ पे यूज़ करना है, क्योंकि पेपर में हमारा सिर्फ ये आएगा कंजर्वेशन ऑफ ANGULAR MOMENTUM, तो उसके लिए आपको TORQUE और मोमेंट ऑफ इनर्शिया का अगर डेरिवेशन निकालना ठीक नहीं रहेगा उसके लिए, है ना। तो इसीलिए हम उसका डेरिवेशन नहीं करेंगे, सिर्फ फॉर्मूला यूज़ करेंगे। तो आप लिखेंगे कि as the relation between, as we know the relation between torque and क्या moment of inertia is given by tau is equal to I alpha, ठीक है, जहाँ पे alpha is nothing but angular acceleration and we represent the angular acceleration as d omega by dt. That means the change in the ANGULAR VELOCITY with respect to time is the angular acceleration. ठीक है, अब ये हम इसके अंदर भी ले सकते हैं डिफ्रेंशिएशन में, तो जो TORQUE है हमारा d by dt वो किसके इक्वल हो जाएगा, आई ओमेगा के इक्वल आ जाएगा। क्यों? क्योंकि ये कांस्टेंट था तभी तो बाहर निकला हुआ था, अगर इसका डिफ्रेंशिएशन करूंगी तो जीरो हो जाएगा, इसीलिए इसको मैं इस तरीके से लिख सकती हूँ। ठीक है, अब ये कहता है कि for free system of bodies, अगर हम फ्री सिस्टम ले रहे हैं, कोई पार्टिकल है उसमें जो आ, कोई सिस्टम है उसमें पार्टिकल्स है, पार्टिकल्स के ऊपर मैं कोई फोर्स नहीं लगा रही, अगर एफ ही ज़ीरो है तो TORQUE भी क्या हो जाएगा, जीरो। रोटेशन में क्या है, एक्स्ट्रा फोर्स लगा लेगा। जब हम एफ ही ज़ीरो कर रहे हैं तो एफ क्रॉस आर कर लो चाहे कुछ भी कर लो, वो तो TORQUE तो जीरो ही रहना है, है ना। तो ये कहता है कि अगर फ्री सिस्टम लेके चल रहे हैं तो TORQUE कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। ठीक है, इसका मतलब कंजर्वेशन ऑफ ANGULAR MOMENTUM के लिए सिस्टम फ्री होना जरूरी है। ठीक है, तो टो जीरो हो गया, इसका मतलब d by D T I W जिसके इक्वल है वो किसके इक्वल हो जाएगा आपका, जीरो के इक्वल हो जाएगा। यहाँ से आई ओमेगा किसके इक्वल आ जाएगा आपका, कांस्टेंट हो जाएगा। ठीक है, अब ये कहता है कि अगर ये हो गया तो यहाँ से आपको पता है आई ओमेगा की फॉर्म में आ गया। ठीक है, तो दोनों की वैल्यू को आप सॉल्व करके लिख सकते हो। कैसे दोनों की वैल्यू को कैसे लिख सकते हो आप, देखो आई किसके इक्वल होता है, एम आर स्क्वायर के, आपने पढ़ा है ना मोमेंट ऑफ इनर्शिया। ठीक है, और ओमेगा किसके इक्वल होता है, देखो v is equal to R omega, मेरा रिलेशन आया था, तो ओमेगा v by are के इक्वल आ जाएगा, आर से एक आर कैंसिल हो जाएगा। ठीक है, तो इसका मतलब ये किसके इक्वल हो जाएगा मेरे पास, एक मिनट, हाँ ठीक है, तो ये किसके इक्वल हो जाएगा, M V R. M V R ही हमारा क्या होता है अपना एम वी और आर। एम वी कितना है, पी, पी क्रॉस में आर या आर क्रॉस पी कितना होता है, एल, यानी कि ANGULAR MOMENTUM यहाँ पे क्या हो रहा है, कंजर्व्ड हो रहा है। इसका मतलब D by D T of L किसके इक्वल है, अपना जीरो के इक्वल है, तो एल यहाँ से क्या आ जाएगा मेरा, कांस्टेंट या फिर कंजर्व्ड आ जाएगा। इसका मतलब हमने इसके उससे क्या बताया है कि अगर कोई एक्सटर्नल TORQUE अप्लाई नहीं करते हैं तो मेरे पास जो ANGULAR MOMENTUM है वो भी क्या हो जाएगा, उस बॉडी के लिए कांस्टेंट हो जाएगा। ठीक है, तो thus according to the law of conservation of angular momentum, the angular momentum of a body of a body rotating about a given axis remain constant if there is no external force acting on it, sorry torque acting on it, if no external torque acts upon it. अगर उसके ऊपर कोई भी एक्सटर्नल फोर्स TORQUE हम नहीं लगा रहे तो ये नहीं होएगा और ये हमारे पास जो एल है वो हमारे पास क्या हो जाएगा, कांस्टेंट आ जाएगा। ठीक है, अब आपको क्या करना है, इससे रिलेटेड कुछ एप्लीकेशंस देनी पड़ेंगी। ठीक है, इससे रिलेटेड कुछ एप्लीक वो देख लेते हैं एग्जाम्पल। ठीक है, तो एग्जाम्पल देख लेते हैं फर्स्ट। ठीक है, फर्स्ट एग्जाम्पल कौन सा होता है हमारा, टेन नेंडो का होता है। ठीक है, जिसके अंदर आ, चलो एग्जाम्पल तो क्या दोगे, बस इतना ही बहुत है, है ना, बहुत है वैसे तो इतना। हम्म, लिखना चाहो तो मैं लिखवा देती हूँ, कोई और एग्जाम्पल लिखवा देती हूँ। हम्म, क्या लिख सकते हो, हम्म, एक मिनट मैं देख लेती हूँ, कोई बढ़िया सा एग्जाम्पल हो ना वो लिखवाती हूँ आपको। हाँ, इसका एग्जाम्पल उसमें भी तो लिख सकते हैं ना, जैसे वो नहीं होता, वो डांस करते हैं तो वो अपनी लेग को ओपन कर लेते हैं ताकि भाई रोटेशन एकदम से उसकी हाई उसमें करवा सके, क्योंकि आई ओमेगा तो उसका कांस्टेंट हो सकता है, तो एंगुलर स्पीड जो होती है वो इसकी चेंज हो जाती है। देखा है ना, उसके अंदर वो एकदम से ऐसे कर देते हैं रोटेशन के उसमें करते हैं और फोल्ड कर देते हैं तो वो ऐसे ऐसे करता है। ठीक है, तो यानी कि अपनी जो वो है उनकी लेग्स या है उनको एक्सटेंड एक्सटेंड या फिर उसको कंप्रेस करके वो कुछ भी, अ, मतलब फिनोमिना उसमें कर सकते हैं, ठीक है। तो आप लिख सकते हो कि this law is of great advantages to a circus acrobat, या फिर जो हमारे ड्राइवर होते हैं, डाइवर, सॉरी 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 सॉरी, वो जो तैराकी होते हैं वो बता रही थी मैं, diver, skater, ballet dancer etcetera, ठीक है। वो अपनी एंगुलर स्पीड को इंक्रीज या डिक्रीज करते हैं और ताकि उनकी जो एंगुलर स्पीड्स है वो चेंज वगैरह हो सके, ठीक है। और आई ओमेगा तो उनका कांस्टेंट ही होता है, तो लिख लीजिए दे इंक्रीज और decrease their angular speeds during their performance by changing their moment of inertia by pulling or extending their limbs. The angular speed changes as L is equal to constant, that means I omega is constant. ठीक है, तो आप ये एग्जांपल इसका लिख सकते हो आपका कंजर्वेशन ऑफ ANGULAR MOMENTUM का, ठीक है, इसके थ्रू आप बता भी सकते हो। तो यहाँ पे आपका ये वाला टॉपिक भी कंप्लीट होता है, ठीक है। चलिए अब मंडे को देखेंगे, ठीक है। Thank you for watching this video and keep share with your friends. Thank you.